नमस्ते दोस्तों, <clears throat> कैसे आप लोग? दोस्तों, हम समतल दर्पण से प्रतिबिंब के निर्माण को समझ चुके हैं। आज हम पढ़ेंगे गोलीय दर्पण से प्रतिबिंब का निर्माण और साथ में देखेंगे हम कार्तीय चिन्ह पद्धति या कार्तीय चिन्ह परिपाटी। दोस्तों, बुक में आपकी मैं कार्तीय चिन्ह परिपाटी को गोलीय दर्पण से प्रतिबिंब निर्माण से पहले बताया गया है, पर मैं इसको आ, गोलीय दर्पण से प्रतिबिंब निर्माण को बताकर उसके बाद में बताऊंगा ताकि आ, हमारे कंसेप्ट और अच्छी तरह क्लियर हो जाएं। हम जो गोलीय दर्पण से प्रतिबिंब निर्माण में सीखेंगे उन्हीं की सहायता से कार्तीय चिन्ह परिपाटी ज़्यादा अच्छी तरह से स्पष्ट हो पाएगी हमारे लिए। इससे पहले हमने वक्रता केंद्र, वक्रता त्रिज्या, ध्रुव या प्रकाश केंद्र, मुख्य अक्ष, मुख्य फोकस, फोकस दूरी, इन सबको पहले वाले जो हमारा लेक्चर था उसमें हमने देखा था। तो उनकी सहायता से हमको अब जो हम गोलीय दर्पण से प्रतिबिंब निर्माण को समझेंगे तो इसमें काफ़ी सहायता मिलेगी उस चीज़ से, यानी जो भी कंसेप्ट है उसी की वजह से आ, हम आगे बढ़ पाएंगे। तो देखिए, गोलीय दर्पण गोलीय दर्पण से प्रतिबिंब का निर्माण। तो अच्छा ये बताइए, गोलीय दर्पण कितने प्रकार के थे? हम्म बिल्कुल सही, गोलीय दर्पण दो प्रकार के थे, उत्तल दर्पण और अवतल दर्पण। उत्तल दर्पण और अवतल दर्पण। तो हम देख रहे हैं गोलीय दर्पण से प्रतिबिंब निर्माण। तो पहले देखेंगे हम उत्तल दर्पण से प्रतिबिंब निर्माण, किस प्रकार से प्रतिबिंब बनता है उत्तल दर्पण से। देखिए, अच्छा बताइए कि क्या बना रहा हूं मैं, है ना, बताते चलना एक बार। कौन सा दर्पण है? बिल्कुल सही है, उत्तल दर्पण है। तो अब बताइए, ये उत्तल दर्पण का क्या है? बिल्कुल सही, क्या है? मुख्य अक्ष है, मुख्य अक्ष। ये हो गया आपका उत्तल दर्पण और ये इसका मुख्य अक्ष है। अच्छा, मुख्य अक्ष पर ये बिंदु क्या है? तो ये है इसका ये है इसका ध्रुव। लिख नहीं रहा हूं क्योंकि किरण चित्र बनाना है हमको। ये क्या है इसका? ध्रुव है। ध्रुव क्या था? दोनों वक्रता केंद्रों के बीच में स्थित था ध्रुव, जिस पर गिरने वाली प्रकाश की किरण बिना कोण बनाए वापस लौट आती है। किस घटना में? परावर्तन घटना में। और बिना मुड़े हुए सीधे निकल जाती है अपवर्तन घटना में। देखिए, अब देखिए, ये मान लीजिए यहां पर है हमारे पास वस्तु, वस्तु या बिंब, ये है बिंब। देखिए दो चीजें हैं, बिंब और प्रतिबिंब। बिंब है वस्तु और प्रतिबिंब जो इसकी इमेज बनेगी परावर्तन के पश्चात वो प्रतिबिंब कहलाएगी। अब देखिए, बिंब या वस्तु से प्रकाश की किरणें आती हैं, प्रकाश की किरणें आती हैं किस पर? उत्तल दर्पण के परावर्तक पृष्ठ पर। ये मान लीजिए प्रकाश की किरण आई, सभी किरणों को नहीं दिखाएंगे हम क्योंकि किरण चित्र बनाने में फिर असुविधा होगी। तो एक प्रकाश की किरण ये ले ली हमने, ये आ रही है मुख्य अक्ष के समानांतर। दूसरी प्रकाश किरण मान लो मुख्य मुख्य अक्ष के अंदर से ही आती है, तो जो मुख्य अक्ष के अंदर से आएगी वो कहाँ गिरेगी? इसके ध्रुव पर। और जैसे कि हमारा नियम कहता है कि ध्रुव पर जो प्रकाश की किरण गिरती है वो टकराकर वापस बिना कोई कोण बनाए वापस उसी दिशा में लौट आती है, यानी मुख्य अक्ष में से ही वापस निकल के आ जाएगी ये। यानी कि इस स्थिति में आपतन कोण और परावर्तन कोण का मान कितना होगा? शून्य होगा। ये याद रखिएगा कि जब प्रकाश की किरण ध्रुव पर आपतित होती है तो आपतन कोण और परावर्तन कोण का मान शून्य होता है। कब? जब हम दर्पण पढ़ रहे हैं, और जब लेंस पढ़ेंगे तो अपवर्तन होगा, और उस स्थिति में अगर प्रकाश की किरण ध्रुव या प्रकाश केंद्र पर गिरती है तो गिरने के पश्चात बिना मुड़े हुए सीधी निकल जाएगी, और उस स्थिति में आपतन कोण और अपवर्तन कोण का मान शून्य होगा। अब देखिए, प्रकाश की किरण समानांतर गिरी उत्तल दर्पण पर और गिरकर चली जाएगी इस प्रकार से।
इस प्रकार से टकराकर वापस लौटेगी। अब देखिए, इसको देखने से हमको एक आभास हो रहा है, एक पता लग रहा है कि मुख्य फोकस तो बना ही नहीं। तो देखिए, दो प्रकार से मुख्य फोकस बनता है, या तो प्रकाश की किरणें मिल रही हों कहाँ, मुख्य अक्ष पर, या प्रकाश की किरणें मुख्य अक्ष पर मिलती हुई प्रतीत हो रही हों। अब उत्तल दर्पण की स्थिति में देखिए क्या होता है, प्रकाश की किरण आई, टकराई और वापस लौट गई। अब देखिए, अगर इस प्रकाश की किरण को हम इधर आकर इस प्रकार से देखें तो क्योंकि हमारी आंखें प्रकाश की सीधी किरण को ही देख पाती हैं, इसलिए इस परावर्तित किरण को, ये कौन सी किरण है, ये कौन सी किरण है, परावर्तित किरण, और ये कौन सी थी, आपतित किरण। तो देखिए, तो जब इस परावर्तित किरण को आगे की ओर बढ़ाते हैं, मतलब सीधा करते हैं, क्यों करेंगे सीधा, क्योंकि हमारी आंखें सीधे प्रकाश की किरण को देख पाती हैं। तो जब इस परावर्तित किरण को हम सीधा करते हैं या आगे की ओर बढ़ाते हैं, तो मेरे प्यारे दोस्तों, ये यहां पर मुख्य अक्ष को काटती हैं और मुख्य अक्ष से जो किरण निकल रही है वापस आ रही है, इसको भी आगे बढ़ाते हैं, तो यहाँ पर किरणें आपस में मिलती हुई क्या होती हैं, प्रतीत होती हैं। अब मिलती हुई प्रतीत होती हैं, इसीलिए इसको हम चाहें तो डैश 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 के रूप में दिखा सकते हैं। क्यों दिखाया है? क्योंकि प्रकाश की किरण मिल नहीं रही है, मिलती हुई प्रतीत हो रही है, प्रतीत हो रही हैं। तो ये जो बिंदु है क्या कहलाएगा भाई, प्रकाश की किरण जब मिलती है या मिलती हुई प्रतीत होती है तो वो बिंदु क्या कहलाता है, मुख्य फोकस। वेरी गुड। तो ये हो गया इसका मुख्य फोकस, ये हो गया मुख्य फोकस। और एक बात ध्यान रखिए कि जो प्रतिबिंब बनेगा वो प्रतिबिंब हमेशा मुख्य फोकस पर ही बनता है। जहां भी मुख्य फोकस बनेगा वहां प्रतिबिंब का निर्माण होगा। इसका मतलब उत्तल दर्पण में प्रतिबिंब का निर्माण कहाँ हो रहा है, दर्पण के पीछे की ओर, यानी दाहिनी ओर। और बिंब या वस्तु को किधर रखा है हमने, दर्पण के बाईं ओर या दर्पण के बाईं ओर रखा है। किसको, बिंब को। तो प्रतिबिंब बनता है दर्पण के पीछे दाईं ओर। <clears throat> बिंब रखा हमने दर्पण से आगे तो प्रतिबिंब बना दर्पण के पीछे। अब देखिए ये प्रकाश की जो किरणें हैं वो मिल नहीं रही है, मिलती हुई प्रतीत हो रही हैं। इसका मतलब जो प्रतिबिंब बनेगा वो कैसा होगा? वास्तविक होगा या आभासी होगा? बिल्कुल सही, ये होगा आभासी। आप बोलेंगे सर फिर ये वास्तविक क्यों नहीं बना या इसको आभासी क्यों कह दिया? तो देखिए बच्चों, इसलिए कह दिया कि जब प्रकाश की किरणें वास्तव में मिलती हैं तो प्रतिबिंब बनता है वास्तविक, और जब प्रकाश की किरणें मिल वास्तव में नहीं मिलती, मिलती हुई प्रतीत होती हैं, यानी उनके मिलने का आभास होता है, तो प्रतिबिंब बनता है आभासी। और देखिए जो आभासी प्रतिबिंब बनता है वो हमेशा सीधा होता है। अभी आपको ये बातें नहीं लगेगी, लेकिन जैसे जैसे आगे चलेंगे ना ये पूरा क्लियर होता जाएगा। आप केवल इतना जो बोल रहा हूँ उसको थोड़ा दिमाग में कैच करते चलिए कि जब किरणें वास्तव में मिलती है, यानी मुख्य फोकस होता है वास्तविक किरणों से मिलने से बनता है, तो प्रतिबिंब वास्तविक होता है। और वो प्रतिबिंब कैसा होता है? उल्टा होता है। जब किरणें मिलती हुई प्रतीत होती हैं तो वो प्रतिबिंब कैसा होता है? आभासी होता है और सीधा होता है। यानी कि जो उत्तल दर्पण से जो प्रतिबिंब बनेगा वह कैसा होगा? आभासी और सीधा होगा। कैसा होगा प्रतिबिंब? <clears throat> इसका प्रतिबिंब होगा, प्रतिबिंब होगा आभासी सीधा, आभासी और सीधा होगा। किससे? उत्तल दर्पण से। ये हम देख रहे हैं उत्तल दर्पण से प्रतिबिंब का निर्माण। तो उत्तल दर्पण से प्रतिबिंब बनेगा वो आभासी होगा, सीधा होगा, और किधर बनेगा? बनेगा किधर? दर्पण के पीछे, दर्पण के पीछे बनेगा, अर्थात ध्रुव के किस दिशा में? दाईं दिशा में, ध्रुव के दाएँ बनेगा। बिल्कुल ठीक है। तो ये चीज हो गई किसमें? उत्तल दर्पण से प्रतिबिंब का निर्माण। अब एक चीज देखिए, समझना, अगर उत्तल दर्पण से प्रतिबिंब के निर्माण को हमको समझाना है तो ये बात हमको समझानी है। क्लियर? और यदि, और साथ में देखिए एक चीज ध्यान रखिए, ध्रुव है ये, ये हिस्सा आ गया ध्रुव के बाईं ओर का और ये हिस्सा आ गया ध्रुव के दाईं ओर का। अब देखिए अगर ध्रुव को हम मान ले जीरो, स्केल के ऊपर ये स्केल मान ले पूरा, स्केल पे ध्रुव को मान ले जीरो, और ध्रुव से अगर हम वापस चलें यानी कि उल्टी दिशा में चल रहे हैं स्केल पे, जीरो के पहले क्या आते हैं फिर, जीरो के पहले कोई बोलेगा सर जीरो तो सबसे छोटा है, जीरो के पहले क्या आएगा? अरे नहीं, जीरो से छोटी संख्या होगी, माइनस की सारी संख्याएँ जीरो से छोटी हैं, तो जीरो से इधर चलेंगे तो संख्याएँ किसकी आएगी? माइनस की, यानी ऋणात्मक। कहने का मतलब ध्रुव से बाईं ओर चलने की जितनी भी दूरियाँ हैं, जैसे बिंब की दूरी है ना, ये सभी क्या होती है? ऋणात्मक। ऐसे ही मान लो जो हम उत्तल दर्पण पढ़ रहे हैं तो इसकी जो वक्रता त्रिज्या है, ये ध्रुव है, है ना, ये इसकी वक्रता केंद्र होगा तो ये क्या होगी? वक्रता त्रिज्या, तो ये भी कैसी होगी? ऋणात्मक। यानी कि उत्तल दर्पण में बिंब की दूरी और वक्रता त्रिज्या ऋणात्मक होती है। अब चलिए जीरो माना, अगर इस दिशा में हम चलेंगे स्केल पर तो क्या आएगा? धनात्मक आएंगे, प्लस की संख्याएं आएंगी। तो कहने का मतलब ये क्या हुआ आपने, एक तो जो मुख्य फोकस बन रहा है तो मुख्य फोकस और ध्रुव के बीच की दूरी क्या कहलाएगी? फोकस दूरी कहलाएगी। तो फोकस दूरी कैसी होगी? धनात्मक। किसमें? उत्तल दर्पण में। उत्तल दर्पण में फोकस दूरी कैसी होगी? धनात्मक। अब देखिए एक चीज और समझिए साथ साथ के अंदर, ये आपका मुख्य अक्ष है। अगर जो प्रतिबिंब बनता है वो मुख्य अक्ष के ऊपर की ओर बनता है तो ये होगा धनात्मक, और अगर प्रतिबिंब बनता है नीचे की ओर तो ये होगा ऋणात्मक। क्लियर है? अगर ध्रुव से इस दिशा में चलते हैं तो ऋणात्मक, यानी कि जो आपकी बिंब की दूरी है ऋणात्मक, वक्रता त्रिज्या है ऋणात्मक, किसमें? उत्तल दर्पण में। अगर हम चलते हैं इस दिशा में तो है धनात्मक, तो इस दिशा में उत्तल दर्पण में क्या हो रहा है? एक तो फोकस दूरी है, फोकस दूरी किसे कहते हैं? मुख्य फोकस और ध्रुव के बीच की दूरी फोकस दूरी कहलाती है, यानी फोकस दूरी कैसी आएगी? धनात्मक। ठीक है। दूसरी बात, प्रतिबिंब को अगर देखें तो प्रतिबिंब ऊपर बनता है तो धनात्मक और नीचे बनता है तो ऋणात्मक। तो उत्तल दर्पण में आभासी प्रतिबिंब बन रहा है तो आभासी हमेशा सीधा होता है, तो सीधा होता था कैसा होगा? धनात्मक प्रतिबिंब होगा।
तो जहाँ तक मैं मानता हूँ आपके उत्तल दर्पण से प्रतिबिंब निर्माण बिल्कुल क्लियर हो चुका है। तो क्या बनता है? हम्म थम्स अप। तो आप जो वीडियो देख रहे हैं उसके नीचे थम्स अप का चिन्ह, आप थम्स अप देते चलिए, मुझ तक पहुंचेगा और आगे हम चलते चलते हैं इसी जोश के साथ में। तो देखिए ये हो गया उत्तल दर्पण से प्रतिबिंब निर्माण। नेक्स्ट क्या देखेंगे? अवतल दर्पण से प्रतिबिंब निर्माण। तो देखिए अब हम देखेंगे अवतल दर्पण से प्रतिबिंब निर्माण। अगर ये उत्तल दर्पण से आपको समझ में आ गया तो अवतल दर्पण में दिक्कत आपको नहीं आएगी, वक्त भी कम लगेगा। तो देखिए अवतल दर्पण से प्रतिबिंब का निर्माण किससे? अवतल दर्पण से प्रतिबिंब का निर्माण हम देखते हैं। तो देखिए अवतल दर्पण आपको बनाना है, कहने का मतलब परावर्तक पृष्ठ कहाँ होगा? अंदर की ओर वक्रित होगा। तो ये हो गया अंदर की ओर वक्रित, ठीक है। ये हो गई इसकी क्या? परावर्तक पृष्ठ। अब बताइए, फटाफट बताते चलो, ये क्या होगा इसका मुख्य अक्ष? क्या होगा? ये होगा इसका मुख्य अक्ष, ठीक है। ये क्या होगा इसका? ध्रुव, और ध्रुव और उसके वक्रता केंद्र के बीच की दूरी क्या कहलाएगी? उसकी वक्रता त्रिज्या, ठीक है। अब चलिए यहां मान लेते हैं हम बिंब या वस्तु, ठीक है। अब बनाते हैं हम वस्तु से जो किरणें आएंगी वो एक किरण हमने बताई बिल्कुल समानांतर किसके? मुख्य अक्ष के। दूसरी किरण मुख्य अक्ष में से ही गुजरेगी, ठीक है, गुजर रही है। अब देखिए प्रकाश की किरण टकराई इस परावर्तक पृष्ठ से, किसके परावर्तक पृष्ठ से? अवतल दर्पण के परावर्तक पृष्ठ से। अब यहां से किरण का क्या होगा? परावर्तन होगा, टकराकर वापस आएगी। तो ये किरण टकराकर वापस आती है इस तरह से, ठीक है, ये आती है इस तरह से, ये आई, हम्म, हम्म।
हम्म, ठीक है। तो वापस टकराकर ये मुख्य अक्ष पर स्थित किस बिंदु पर एक दूसरे को काट रही है, किससे? एक किरण तो ये आई टकराकर इस तरह से आई, दूसरी प्रकार की हमने किरण बनाई जो मुख्य अक्ष के अंदर से ही जाती है, तो नियम वो ही टकराकर वापस उसी रास्ते पर लौट आएगी, उसी रास्ते पर लौट आएगी। तो फिर दोनों किरणें मिलेंगी, इस बिंदु को हम क्या बोलेंगे, क्या बोलेंगे दोस्तों? इस बिंदु को बोलेंगे हम इसका मुख्य फोकस, मुख्य फोकस बोलेंगे। ठीक है जी। अभी हमने देखा था प्रतिबिंब निर्माण कहाँ होगा, मुख्य अक्ष पर ही होगा। यहाँ पर आप चीज़ देखिए, आ, ये हुआ आपका प्रतिबिंब, प्रतिबिंब, प्रतिबिंब। देखिए किरणें वास्तव में मिल रही हैं मुख्य अक्ष पर, जो मुख्य फोकस कहलाएगा, दोनों मिलेंगी जहां पर वास्तव में मिल रहे हैं, इसलिए प्रतिबिंब कैसा होगा, वास्तविक। कैसा होगा, वास्तविक होगा। और कैसा होगा, सीधा होगा कि उल्टा होगा? उल्टा होता है। वास्तविक होगा तो उल्टा ही होगा, ठीक है। और कहाँ बनेगा, ध्रुव से पहले, ध्रुव से पहले। अब देखिए जब ध्रुव से पहले बनेगा तो क्या होगा, ध्रुव ये है, इधर की दूरी क्या कहलाती है भाई, जीरो से पहले माइनस, इधर की दूरी ऋणात्मक कहलाएगी। इसलिए मुख्य फोकस और ध्रुव के बीच की दूरी फोकस दूरी। तो इस स्थिति में फोकस दूरी, दूरी और साथ में बिंब वस्तु, वस्तु से दूरी किसकी, ध्रुव की, वस्तु से दूरी दोनों कैसी होगी, दोनों होगी ऋणात्मक। दोनों कैसी होगी, ऋणात्मक। अच्छी तरह समझ में आ गया भाई, ध्रुव से इस दिशा में चलते ऋणात्मक है, तो फोकस दूरी किसे कहते हैं, मुख्य फोकस और ध्रुव के बीच की दूरी, तो ये भी इस दिशा में है यानी ऋणात्मक है। वस्तु की ध्रुव से दूरी यानी वस्तु भी, वस्तु तो हमेशा ही ऋणात्मक दिशा में होती है, तो ये भी ऋणात्मक दिशा में है, ठीक है। और जो प्रतिबिंब बनेगा, प्रतिबिंब कैसा है, वास्तविक है, तो वास्तविक होगा तो हमेशा उल्टा बनेगा, यानी कि प्रतिबिंब बनेगा इस प्रकार से। जब इस प्रकार से बनेगा तो प्रतिबिंब कैसा है, धनात्मक है कि ऋणात्मक है?
तो प्रतिबिंब होगा कैसा? ऋणात्मक, नीचे की ओर बन रहा है ना, तो ऋणात्मक होगा। अब अवतल दर्पण में एक स्थिति ऐसी भी है जिसमें किरणें मिलती हुई प्रतीत होंगी इस दिशा में, तो उस आगे देखेंगे कौन सी स्थिति है वो। तो इस स्थिति में क्या होगा, यानी प्रतिबिंब अगर बनता है ध्रुव के दाहिनी ओर तो वो कैसा होगा, धनात्मक होगा, और चूंकि किरणें मिलती हुई दिखेंगी तो वो आभासी होगा, सीधा होगा, सीधा होगा तो वो प्रतिबिंब धनात्मक होगा। किस स्थिति में कि यदि प्रतिबिंब दाईं ओर बनता है तो वो होगा धनात्मक। आ, उसकी क्या होगी फिर, फोकस दूरी धनात्मक होगी, तो फोकस दूरी और ये होगी धनात्मक, और प्रतिबिंब सीधा बनेगा तो वो भी धनात्मक ही होगा। तो दोस्तों ये हो गया आपका अवतल दर्पण से प्रतिबिंब का निर्माण, अवतल दर्पण से प्रतिबिंब का निर्माण। इसमें आपने ये भी देख लिया साथ साथ में कि आ, फोकस दूरी, वक्रता त्रिज्या, बिंब से दूरी, ये धनात्मक है या ऋणात्मक है, या धनात्मक ऋणात्मक क्यों कहते हैं, कब कहते हैं, किस प्रकार से कहते हैं। इसी प्रकार <clears throat> हमने देख लिया कि जो प्रतिबिंब बनेगा अगर दाहिनी ओर बनता है किसमें, अवतल दर्पण में, तो वो आभासी होगा, आभासी होगा तो सीधा बनेगा, धनात्मक होगा दोनों स्थितियों में। तो दोस्तों ये हो गया आपके गोलीय दर्पण से प्रतिबिंब का निर्माण। और अब हम जल्दी से देख लेते हैं कार्तीय चिन्ह पद्धति या कार्तीय चिन्ह परिपाटी। कार्तीय चिन्ह परिपाटी, या चलो वीडियो थोड़ा लंबा हो जाएगा तो कार्तीय चिन्ह परिपाटी जस्ट इसके आगे वाले वीडियो में हम देख लेंगे। आपको मैंने पहले बताया था नोट्स कंप्लीट करते चलना, कोई वीडियो मिस मत करना। अब कोशिश रहेगी कि सुबह और शाम दोनों समय में आपको एक एक वीडियो अवेलेबल करा दूं, ठीक है दोस्तों। और साथ साथ में इसको जो आपके और बाकी के दोस्त हैं जो अभी तक नहीं जागे हैं, छुट्टियां मना रहे हैं, सोच, सोच रहे हैं गर्मी की छुट्टियां चल रही हैं, तो उनको जगह दीजिए। कोर्स चालू हो चुका है, सिलेबस चालू किया जा चुका है, और उनसे आप शेयर कीजिए, उनसे फ़ोन से बात कीजिए ताकि वो भी इससे अटैच होकर इसका फ़ायदा उठा सकें। ठीक है दोस्तों, थैंक यू.